दोस्तों, चाइना से शुरू होकर जापान और यूरोप तक print culture पूरी दुनिया में अपनी छाप छोड़ रहा था। लेकिन हमारे पास जो printing टेक्निक्स थी, यानी कि हैंड printing और वुड ब्लॉक printing, वो इतनी सफिशिएंट और एफिशिएंट नहीं थी कि मार्केट में बढ़ती हुई रीडर्स की डिमांड को पूरा कर सके। लेकिन इस सबसे दूर कहीं कोई ऐसा इंसान था जो दिन रात कड़ी मेहनत कर रहा था एक ऐसी मशीन बनाने के लिए जिससे printing आसान हो जाए, print culture का एक नया ही रूप सामने आए। दोस्तों, आखिरकार कड़ी मेहनत और एक्सपेरिमेंट्स के बाद 1430s में हमें मिली हमारी फर्स्ट Printing Press. दोस्तों, जर्मनी के रहने वाले जोहान gutenberg, जो कि एक मर्चेंट फैमिली में पैदा हुए, उन्होंने बचपन से ही अपने सामने ऑलिव और वाइन press देखी हुई। इनफैक्ट वो खुद तो बड़े होकर एक गोल्डस्मिथ बने, जहां पर वो लेड मोल्ड्स की मदद से ज्वेलरी तैयार किया करते और यहीं से अपने एक्सपीरियंस से, अपने हुनर से एक पूरा एक्सपीरियंस लेकर, आइडिया लेकर उन्होंने Printing Press का मॉडल तैयार किया। ऑलिव press बेस बनी पूरी तरह से Printing Press के फ्रेम का और लेड मोल्ड्स से आइडिया लेकर उन्होंने मेटल के अल्फाबेट्स तैयार किए जिससे printing की जा सके। दोस्तों, 1448 तक उन्होंने अपने आप को इतना परफेक्ट कर लिया कि वो पूरी एक्यूरेसी से Printing Press को तैयार कर सके और उसे ऑपरेट कर सके। और इस Printing Press पर जो उन्होंने पहली बुक print की वो थी होली bible, जिसकी उन्होंने 180 कॉपीज तैयार की 3 सालों में। दोस्तों, ये जो 180 कॉपीज bible की print की गई, ये असल में काफी सिमिलर थी जो हमारी ट्रेडिशनल और ओल्ड मैन्युस्क्रिप्ट हैं उनसे, क्योंकि इनमें काफी सारी चीजें बहुत सिमिलर थी। जैसे कि जो न्यू Printing Press में print की गई bible books थी, उनमें जो अल्फाबेट्स लिखे हुए थे, यानी कि जिन अल्फाबेट्स को कार्व करके तैयार किया गया था, वो उनका स्टाइल, उनका पैटर्न काफी मिलता जुलता था जो ट्रेडिशनल हैंड राइटिंग स्टाइल्स थे उनसे। इनफैक्ट इन न्यू books में जो पैटर्न्स, बॉर्डर्स और इलस्ट्रेशंस बनाए गए वो हैंड printing से ही तैयार किए गए। इसके अलावा दोस्तों, इस होली bible के इस 180 कॉपीज के भी कुछ रिच लोगों के लिए स्पेशल एडिशंस print किए गए, जिसमें खाली स्पेस छोड़ा गया ताकि रिच लोग अपने टेस्ट, अपने प्रेफरेंस के हिसाब से यहाँ हैंड printing से डिजाइन्स बनवा सके, अपनी चॉइस से डिजाइन्स बनवा सके। दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि किस तरह से press की मदद से print culture का एक नया ही रूप सामने आया और कैसे ये काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ, क्योंकि ये पुरानी टेक्निक्स, पुराने मैन्युस्क्रिप्ट से काफी मिलता जुलता था। दोस्तों, वैसे एक और बात जो आप जानकर बहुत हैरान होंगे वो ये है कि इस पूरी टेक्निक के आने के बाद printing का एक नया ही रूप सामने आया। वो इतनी फ्लरिश हो गई कि 1450 से 1550 के बीच, यानी ठीक 100 सालों के बीच, वर्ल्ड की बहुत बड़ी-बड़ी कंट्रीज में काफी सारी Printing Press सेटअप की गई। जर्मनी से प्रिंटर्स ट्रैवल कर कर दूसरी कंट्रीज में जाने लगे वहां काम करने के लिए और वहां Printing Press को सेटअप करने के लिए, वहां सेटअप करने में मदद करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों, एक टाइम फिफ्टींथ सेंचुरी के सेकेंड हाफ में ऐसा आया जब यूरोपियन मार्केट में 20 मिलियन कॉपीज प्रिंटेड books की अवेलेबल थी, जो कि न्यू Printing Press पे print की गई थी। इसके अलावा सिक्सटींथ सेंचुरी में तो ये नंबर बढ़कर हो गया 200 मिलियन कॉपीज। दोस्तों, आप यहाँ से बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि कैसे Printing Press ने एक बहुत ही बड़ा बदलाव लाया print culture में। ये जो हैंड printing से मैकेनिकल printing का शिफ्ट है, यही तो है असल में print रेवोल्यूशन। दोस्तों, इसी के साथ हमने कवर कर लिया है आज के लेक्चर को, लेकिन दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में मिलकर हम और भी डिटेल में जानेंगे print रेवोल्यूशन और उसके इम्पैक्ट के बारे में। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching. I am sure students आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से एक मजेदार तरीके से अपने हर कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app, जहां आपके लिए और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपके लिए सैम्पल पेपर्स हैं, back exercise solutions, step videos and much more. So what are you waiting for? Download the app now.